दोस्तों, आने वाले समय में टाटा की कुछ बहुत ही बेहतरीन गाड़ियाँ आने वाली हैं, जैसे कि Harrier Petrol, इसके अलावा जो सिक्स और सेवन सीटर हैरियर है, Gravitas, वो भी आने वाली है। और इसके बाद आपको बता दूँ, जो टाटा की एक माइक्रो एसयूवी है, वो भी आने वाली है। हालाँकि वो थोड़ा सा देर में आएगी, हो सकता है फर्स्ट हाफ तक आए ट्वेंटी के, लेकिन ये जो Gravitas और टाटा की Harrier Petrol है, ये इसी साल के आखिर तक लॉन्च हो जाएँगी इंडिया में। तो यहाँ पे आपको बताना चाहूँगा कि अभी रिसेंटली जो है ये तीनों ही गाड़ियाँ एक साथ देखी गई थी, जिसका मैंने वीडियो बनाया था, आप लोगों ने काफ़ी पसंद भी किया था उस वीडियो को। तो यहाँ पे आपको एक बार फिर से बताना चाहूँगा, जो Harrier Petrol है और टाटा की Gravitas है वो एक बार फिर से देखी गई है। मेरे ख्याल से लोकेशन वैसी ही कुछ लग रही है, तो वही लोकेशन का ही आपको एक बार फिर से ये स्पाई शॉट देखने को मिल जाएगा। इसके अलावा यहाँ पे बताना चाहूँगा, जो टाटा की एच है वो इस स्पाई शॉट में मिसिंग लग रही है। तो दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं इन दोनों ही गाड़ियों के बारे में और थोड़ी सी जो हमें डिजाइनिंग एलिमेंट्स देखने को मिल जा रहे हैं वो डिस्कस करेंगे दोनों के ही बारे में, क्या क्या चीज़ें सेम मिल जाएंगी, क्या क्या चीज़ें डिफरेंट होने वाली हैं, तो ये सारी चीज़ें डिस्कस करेंगे। तो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का autowhizz पे। मेरा नाम है हर्षित और आज हम बात करने वाले हैं Harrier Petrol और Gravitas के बारे में, और मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूं एक स्पाई शॉट जो कि मेरे पास लेटेस्ट आया है। तो दोस्तों, अब अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ एक लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। तो चलिए फाइनली अब वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना किसी इंतजार के। तो दोस्तों, इस टाइम आप अपनी स्क्रीन पर जो स्पाई शॉट देख पा रहे होंगे, मैं उसी की बात कर रहा था। इसमें आप देख सकते हैं जो खड़ी है, एक आगे की तरफ खड़ी है वो टाटा की Harrier Petrol है, और जो पीछे की तरफ आप देख सकते हैं वो Gravitas है। तो यहाँ पे आप सबसे पहले अगर देख लिया जाए इसके डिजाइनिंग एलिमेंट्स के बारे में बात कर लिया जाए तो सबसे पहले साइड प्रोफाइल की अगर बात करी जाए, जो दोनों ही गाड़ियों में एकदम क्लियर देखने को मिल जा रही है, तो साइड प्रोफाइल से तो एकदम सेम लग रही है गाड़ी। आपको नीचे बॉडी क्लैडिंग देखने को मिल रही है, व्हील आर्चेस पे बॉडी क्लैडिंग देखने को मिल रही है। टायर्स मेरे ख्याल से जो Gravitas है उसके थोड़े बड़े होंगे, जाहिर सी बात है क्योंकि ये बड़ी एसयूवी है। इसके अलावा लेकिन अगर बात करी जाए इसके जो व्हील्स हैं उसमें आपको अलॉय व्हील का साइज डिजाइन जो है वो दूसरा देखने को मिल जा रहा है। लेकिन अगर बात करें Harrier Petrol के बारे में तो उसमें आपको जो कन्वेंशनल हैरियर में डिजाइन देखने को मिलता है अलॉय व्हील्स में सेम वही मिल जा रहा है। इसके अलावा अब अगर बात करी जाए इसके बैक प्रोफाइल की तो यहाँ पे चीज़ें बहुत ज़्यादा सिमिलर देखने को लग जा रही हैं। लेकिन सबसे पहले अगर बात करें Harrier Petrol की तो इसमें आपको पूरी तरीके से सेम डिज़ाइन मिल जाएगा जैसा कि आपको हैरियर में मिलता है। लेकिन अगर Gravitas की बात करी जाए तो यहाँ पे थोड़ा सा डिज़ाइन आपको ज़रूर चेंज देखने को मिल जाएगा। हालांकि जो इसके टेल लाइट्स हैं वो आपको सिमिलर ऑलमोस्ट देखने को मिल जाएंगे। इसके अलावा आपको जो बैक वाइपर है उसकी भी पोजीशन एकदम सेम है। इसके अलावा अगर बात करी जाए तो थोड़ा अगर Harrier Petrol को देखेंगे आप तो वो थोड़ा सा बाहर को निकली तरफ है, लेकिन अगर Gravitas की वहीं की बात करेंगे बैक पोर्शन की तो वो थोड़ा सा फ्लैट लग रहा है। तो ये थोड़ा सा मेरे ख्याल से डिफरेंट लग रहा है। और इसके अलावा जो बैक में आपको ग्लास देखने को मिल रहा है वो भी जाहिर सी बात है Gravitas में बड़ा मिल रहा है और tata Harrier Petrol में थोड़ा सा उससे छोटा साइज में मिल रहा है। इसके अलावा देखिए साइड प्रोफाइल में जो आप विंडो ग्लास देख सकते हैं वो भी Gravitas में काफ़ी बड़े आपको देखने को मिल रहे हैं। इसके अलावा जो बैक ग्लास है टाटा की Harrier Petrol में उसमें थोड़ा सा आप कर्व देख सकते हैं डिजाइन में, लेकिन अगर बात करी जाए Gravitas में तो वो पूरा एकदम रेक्टेंगल या स्क्वायर टाइप का है, वो देखने को मिल जाएगा।
तो कुछ इस तरीके से आपको डिज़ाइन वाइज अगर बात करी जाए तो हैरियर पेट्रोल और Gravitas में चीज़ें देखने को मिल जाएंगी। ओवरऑल अगर बात करी जाए तो थोड़ा सा मेजर मेजर सेम चीज़ें आपको देखने को मिल जाएंगी, लेकिन कुछ आपको चेंजेस मेरे ख्याल से ज़रूर देखने को मिल जाएंगे, चाहे वो आगे की बात करी जाए चाहे वो पीछे की बात करी जाए। हालांकि साइड प्रोफाइल मेजरली एकदम मेरे ख्याल से 95% तक सेम रहने वाला है। तो दोस्तों कुछ इस तरीके से आपको दोनों ही गाड़ियों की डिज़ाइन और स्टाइलिंग देखने को मिल जाएगी। अब अगर बात करी जाए दोनों गाड़ियों के इंजन से रिलेटेड तो यहाँ पे आपको बता दूं जो Gravitas है इसमें अभी फिलहाल ऐसा लग रहा है कि आपको दो इंजन्स देखने को मिल जाएंगे। एक होगा 1.5 लीटर्स की कैपेसिटी का टर्बोचार्ज पेट्रोल इंजन और दूसरा भी होने वाला है टर्बोचार्ज डीजल इंजन, ये होगा 2.0 लीटर्स की कैपेसिटी का। तो दोनों ही आपको टर्बोचार्ज इंजन देखने को मिल जाएंगे, जो कि एक बहुत ही बढ़िया बात है। अब देखिए अगर बात करी जाए इसके लॉन्च के बारे में तो ऐसा माना जा रहा है कि 2021 के शुरुआती, मतलब यानी कि आप कह सकते हैं फर्स्ट क्वार्टर में इसको लॉन्च किया जा सकता है। हो सकता है इवन कि 2020 के लास्ट तक भी इसको लॉन्च कर दिया जाए। अभी क्योंकि एक चीज़ कंफर्म नहीं है तो ऐसा भी हो सकता है। तो देखिए दोस्तों ये तो मैंने आपको जो एक एक्सपेक्टेड इंजन ऑप्शंस मिल सकते हैं Gravitas में वो आपको बताए। अब अगर आपको बताऊं Harrier petrol के बारे में तो इसमें ऑलमोस्ट इंजन कंफर्म है कि आपको 1.5 लीटर्स का टर्बोचार्ज पेट्रोल इंजन देखने को मिलेगा। वही इंजन है जो कि आपको Gravitas में भी मिल सकता है। तो यहाँ पे ये इंजन काफ़ी पावरफुल और बढ़िया है, फोर सिलेंडर पेट्रोल इंजन है। ये ऑलमोस्ट 168 bhp की पावर और 250 से लेकर 270 Nm का टॉर्क प्रोड्यूस करने में केपेबल है। और इसके अलावा अगर बात करी जाए इस इंजन की स्पेसिफिकली तो ये इंजन कंबाइन किया जा सकता है सिक्स स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन के साथ और सिक्स स्पीड ऑटोमेटिक के साथ। तो ये कुछ इस तरीके का सिनेरियो आपको मिल जाएगा tata harrier petrol के साथ। यहाँ पे देखिए अगर एक बात करी जाए इसके लॉन्च से रिलेटेड तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि 2020 में जो फेस्टिव सीजन आ रहा है उसके आसपास आप हैरियर पेट्रोल को इंडिया में सड़कों पर देख पाएंगे। अब यहाँ पे देखिए फेस्टिव सीजन स्पेसिफिकली अगर बात करी जाए तो अक्टूबर से लेके नवंबर दिसंबर तक ये आप जो हैरियर पेट्रोल है इसको इंडिया में देख पाएंगे। काफ़ी बढ़िया लग रही है फिलहाल अगर लेकिन बात करी जाए डिज़ाइन और फीचर्स के बारे में तो आपको सारी चीज़ें सेम मिलेंगी, बस चेंज होने वाला है तो ये 1.5 लीटर्स की कैपेसिटी का टर्बोचार्ज पेट्रोल इंजन जो कि काफ़ी बढ़िया लग रहा है। इसके अलावा अगर बात करी जाए इसके प्राइस के बारे में तो ऑलमोस्ट आप मान के चलिए कि पचास हज़ार से एक लाख रुपए तक ये ज़्यादा होगी जो नॉर्मल वाली हैरियर आती है उससे। तो दोस्तों ये था एक छोटा सा वीडियो जिसमें मैंने आपके साथ शेयर किए कुछ स्पाई शॉट्स जो कि tata harrier petrol के थे और Gravitas के थे। तो अब आप मुझे बताइएगा कि आप क्या सोचते हैं इन दोनों ही गाड़ियों के बारे में, और इस, इसके अलावा अगर आपके पास कोई भी क्वेश्चन है या फिर सजेशन है मेरे लिए तो मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। तो दोस्तों अब अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ एक लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। तो चलिए finally at last, thank you for watching, drive safe and until next video, good bye.